BrainiacIAS, कल की तैयारी आज से।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नालंदा विश्वविद्यालय के नवीन परिसर का बुधवार को उद्घाटन किया। नए कैंपस के उद्घाटन के साथ ही इस प्राचीन विश्वविद्यालय के इतिहास की चर्चा हो रही है। दुनिया के पहले आवासीय नालंदा विश्वविद्यालय का प्राचीन इतिहास है। इसका जिक्र हेंग स्वांग और इत्सिंग ने अपने अकाउंट्स में किया है। इस विश्वविद्यालय में हर्षवर्धन, नागार्जुन, वसुबंधु, धर्मपाल, हेंग स्वांग जैसे विद्वानों ने पढ़ाई की है। ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज से भी 600 साल पहले नालंदा विश्वविद्यालय बन गया था। ना, आलम और दा शब्दों से मिलकर नालंदा बनता है, जिसका मतलब है ऐसा उपहार जिसकी कोई सीमा ना हो। गुप्तकाल के दौरान पांचवीं सदी में इसका निर्माण कुमार गुप्त ने करवाया था। इसका इतिहास शिक्षा के प्रति भारतीय दृष्टिकोण और इसकी समृद्धि को दिखाता है। विश्वविद्यालय का महत्व भारत समेत पूरी दुनिया के लिए अनमोल धरोहर है। प्राचीन भारत का नालंदा विश्वविद्यालय एक प्रमुख और ऐतिहासिक शिक्षण केंद्र था। यह दुनिया का पहला आवासीय विश्वविद्यालय है जहां पर एक ही परिसर में शिक्षक और छात्र रहते थे। गुप्त सम्राट कुमार गुप्त प्रथम ने नालंदा विश्वविद्यालय की 450 ईसा में स्थापना की थी। हर्षवर्धन और पाल शासकों ने भी इसके बाद इसे संरक्षण दिया। इस विद्यालय की भव्यता का अंदाज इसी से लगाया जा सकता है कि इसमें 300 कमरे, 7 बड़े कक्ष और अध्ययन के लिए 9 मंजिल एक विशाल पुस्तकालय था। पुस्तकालय में 90 लाख से अधिक पुस्तकें थीं। नालंदा विश्वविद्यालय में किसी समय 10,000 से अधिक छात्र पढ़ते थे। इन छात्रों को पढ़ाने के लिए 1500 से ज्यादा अधिक शिक्षक थे। छात्रों का चयन उनकी मेधा पर किया जाता। सबसे खास बात यह है कि यहाँ पर शिक्षा, रहना और खाना सभी निःशुल्क था। इसमें भारत से नहीं बल्कि कोरिया, जापान, चीन, तिब्बत, इंडोनेशिया, ग्रीस, मंगोलिया जैसे देशों से भी छात्र पढ़ने के लिए आते थे। विश्वविद्यालय में पढ़ने के लिए ज्यादातर एशियाई देशों, चीन, कोरिया और जापान से आने वाले बौद्ध भिक्षु होते थे। इतिहासकारों के मुताबिक 7वीं सदी में चीनी ट्रैवलर हेंग स्वान ने भी यहीं शिक्षा ग्रहण की थी। हेंग स्वांग ने अपनी किताबों में नालंदा विश्वविद्यालय की भव्यता के बारे में लिखा है। बौद्धों के दो सबसे अहम केंद्रों में से यह एक था। यह प्राचीन भारत के ज्ञान और बुद्धिमत्ता के प्रसार के योगदान को दर्शाता है। दुनिया में नालंदा विश्वविद्यालय को ज्ञान का भंडार कहा जाता था। इस विद्यालय में धार्मिक ग्रंथ, literature, theology, logic, medicine, philosophy, astronomy जैसे कई विषयों की पढ़ाई होती थी। उस समय जिन विषयों की पढ़ाई यहाँ होती थी वह और कहीं नहीं पढ़ाए जाते थे। 700 साल तक यह विश्वविद्यालय दुनिया के लिए ज्ञान का मार्ग था। 700 साल की लंबी यात्रा के बाद 12वीं सदी में बख्तियार खिलजी ने इसे जला दिया था। स्कॉलर बताते हैं जिस हमले में नालंदा यूनिवर्सिटी तबाह हुई वह इस विश्वविद्यालय पर पहला हमला नहीं था। उससे पहले 5वीं शताब्दी में मिहिर कुल के नेतृत्व में हूणों ने इस पर हमला किया था। फिर दूसरी बार 8वीं शताब्दी में बंगाल के गौड़ राजा ने आक्रमण कर इसे गंभीर नुकसान पहुंचाया था। तीसरा और सबसे विनाशकारी हमला ग्यारह सौ तिरानवे में तुर्क सेनापति इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी और उसकी सेना ने प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया था।
बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय को क्यों नष्ट कर दिया था? उस समय बख्तियार खिलजी ने उत्तर भारत में बौद्धों द्वारा शासित कुछ क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया था और एक बार वह काफी बीमार पड़ा। उसने अपने हकीमों से काफी इलाज करवाया, मगर वह ठीक न हो सका और मरणासन स्थिति में पहुंच गया। तभी किसी ने उसे सलाह दी कि वह नालंदा विश्वविद्यालय के आयुर्वेदिक विभाग के प्रमुख आचार्य राहुल श्रीभद्र को दिखाए और इलाज करवाए, परंतु खिलजी इसके लिए तैयार नहीं था। उसे अपने हकीमों पर ज्यादा भरोसा था। वह यह मानने को तैयार नहीं था भारतीय वैद्य उसके हकीमों से ज्यादा ज्ञान रखते हैं या ज्यादा काबिल हो सकते हैं। लेकिन अपनी जान बचाने के लिए उसको नालंदा विश्वविद्यालय के आयुर्वेदिक विभाग के प्रमुख आचार्य राहुल श्रीभद्र को बुलाना पड़ा। फिर बख्तियार खिलजी ने वैद्यराज के सामने एक अजीब शर्त रखी कि वह उनके द्वारा दी गई किसी भी प्रकार का दवा का सेवन नहीं करेंगे, बिना दवा के वह उसे ठीक कर कर दिखाए। वैद्यराज ने सोचकर उसकी शर्त मान ली और कुछ दिन बाद वे खिलजी के पास एक कुरान लेकर पहुंचे और कहा कि इस कुरान की पृष्ठ संख्या इतने से इतने तक पढ़ लीजिए, आप ठीक हो जाएंगे। बख्तियार खिलजी ने वैद्यराज के बताए अनुसार कुरान को पढ़ा और ठीक हो गया। ऐसा कहा जाता है कि राहुल श्रीभद्र ने कुरान के कुछ पन्नों पर एक दवा का लेप लगा दिया था। वह थूक के साथ उन पन्नों को पढ़ता गया और ठीक होता चला गया। खिलजी इस तथ्य से परेशान रहने लगा कि भारतीय विद्वान और शिक्षकों को उनके हकीमों से ज्यादा ज्ञान था। फिर उसने देश से ज्ञान, बुद्ध धर्म और आयुर्वेद की जड़ों को नष्ट करने का फैसला किया। परिणाम स्वरूप खिलजी ने नालंदा की महान पुस्तकालय को आग लगा दी और लगभग 9 लाख पांडुलिपियों को जला दिया। ऐसा कहा जाता है नालंदा विश्वविद्यालय में इतनी किताबें थीं कि वह 3 महीने तक जलती रहीं। खिलजी के आदेश पर तुर्की आक्रमणकारियों ने नालंदा के हजारों धार्मिक विद्वानों और भिक्षुओं की भी हत्या कर दी। उम्मीद करती हूँ ये कहानी आपको दिलचस्प लगी होगी। For more content follow BrainiacIAS.